ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। कुछ भी हो जाए ज़िंदगी में, लेकिन वो कौन सी ऐसी तीन चीज़ें हैं जो हमें कभी भी किसी को नहीं देना चाहिए, चाहे उधार हो चाहे वो हमेशा के लिए हो। पूज्य गुरुजी ने जैसा बताया है उसी तरीके से मैं यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, बहुत ही विस्तार से फोटो के साथ समझाऊंगा और साथ ही साथ आपको उसका कारण, उसका रीज़न क्या है कि हमें गिफ्ट नहीं करना चाहिए या फिर नहीं देना चाहिए, ये भी बताऊँगा। लेकिन कहूँगा अगर इस वाले नए चैनल पर आप मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ठीक है। चलो देखो, अब मैं आपको तीन चीज़ें पहले बताता हूं, उसके बाद मैं आपको उसका कारण बताता हूं कि आखिर हमें ये क्यों नहीं देना चाहिए, ठीक है। सबसे पहला आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, यहाँ पर जूता दिख रहा है, यहाँ पर सैंडल दिख रहा है, यहाँ पर चप्पल दिख रहा है। तो जूता चप्पल जैसी कोई भी चीज़ें हमें कभी भी किसी को नहीं देना चाहिए, ठीक है। दूसरी चीज़, दूसरी चीज़ हमारा यहाँ पर है छाता। हमें कभी भी किसी को छाता नहीं देना चाहिए, ठीक है। तीसरी चीज़ आपकी स्क्रीन पर है, यहाँ पर है माथे का टीका। जो भी औरतें माथे पे टीका लगाती है ना, ये टीका भी हमें कभी भी किसी को ना ही उधार ना ही हमेशा के लिए देना चाहिए, ठीक है। अब देखो इसका कारण क्या है। आप लोगों के यहाँ या फिर कहीं पर भी आप जाते होंगे, देखते होंगे जब लोगों की कोई, आप किसी के यहाँ कोई मर जाता है या फिर किसी की मृत्यु हो जाती है कह सकते हैं, तो जो पंडित जी लोगों को दान दिया जाता है ना, वो देखो जूता चप्पल और एक छाता, ये दो चीज़ें कॉमन होती हैं, यानी कि देना ही देना है, चाहे वो इंसान कितना भी करोड़पति हो, चाहे वो पंडित जी को एक घर गिफ्ट कर दे, चाहे वो एक गाड़ी बंगला कुछ भी गिफ्ट कर दे, लेकिन दो चीज़ें ज़रूर देता है। एक तो होता है चप्पल और दूसरे नंबर पर क्या होता है, छाता। ये दो चीज़ें ज़रूर देता है। अब इसका कारण क्या है? कारण इसका यह है कि जो छाता होता है और जो चप्पल होता है वो एक काल का प्रतीक होता है, यानी ये काल के प्रभाव को कम करता है, इसीलिए दोनों चीज़ों को दान देना चाहिए और हमें कभी भी ये चीज़ें किसी और को नहीं देना चाहिए। अगर दान के रूप में आप दे रहे हैं तो आप दे सकते हैं, लेकिन अगर आप किसी को उधार देना चाहते हैं या फिर कोई कह दे कि नहीं हम पहन लें थोड़ी देर, तो ये चीज़ें मत किया करिए, ठीक है। तीसरी चीज़ें अब बात करते हैं, ये जो माथे का टीका होता है, माथे का टीका क्यों नहीं देना चाहिए। अब देखते हैं, देखिए पता नहीं इस जो जो भी औरत इस टीके को लगाई है वो पता नहीं कौन सी घड़ी में लगाई हो, पता नहीं कौन सा प्रकोप चल रहा उस टाइम, पता नहीं कौन सा काल था उस टाइम पे, और उसी टाइम पे उसने इस टीके को पहना था और निकाल करके नीचे रखा था, और आपने फिर गए दूसरे दिन या फिर तीसरे दिन इसी टीके को आपने पहन लिया, तो हो सकता है कि वो काल आपके ऊपर भी आ सकता है। जैसा पूज्य गुरुजी ने बताया है उसी तरीके से आपको मैंने बताने की, समझाने की कोशिश की है। अब देखो, बहुत सारी औरतें क्या होती हैं, जब शादी होती है उनके यहाँ या फिर उनकी खुद की शादी होती है तो सो, सो, ये सोचते हैं कि इतना महंगा सब कुछ खरीदने की ज़रूरत है, ब्यूटी पार्लर जाते हैं और वहाँ पे ये सारी चीज़ें किराए पे रेंट पे ले लेते हैं। आप कुछ भी किराए पे रेंट पे ले लें, आप जो भी शादी में पहनते हो, चूड़ी पहनती हो या फिर कुछ भी, लेकिन आप ये जो माथे का टीका है ना उसको किराए पे नहीं, आप पाँच रुपये का ही लगा लें, लेकिन आप खुद का अपना पहने और अपना रखें, ठीक है। तो तीन चीज़ें मैंने आप सबको बताई हैं, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में भी आया होगा। कुछ भी पूछना हो ना तो नीचे comment में ज़रूर पूछा करिए।
बार बार कह रहा हूँ, इस वाले चैनल पर अगर आप आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।